आज शाम को लोकसभा चुनाव के Exit Poll सामने आएंगे, लेकिन उससे पहले सट्टा बाजार का माहौल भी बेहद गर्म है और सट्टा बाजार ने तो अनुमान भी लगा दिया है कि किस गठबंधन और किस पार्टी को कितनी सीटें मिलने की संभावना है। वैसे तो लोकसभा चुनाव के जो असली नतीजे हैं वो 4 जून को सामने आएंगे और सबसे सटीक नतीजे देखने के लिए आप News 24 देखते रहिएगा। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि सट्टा बाजार में क्या माहौल है और सट्टा बाजार किस किस सरकार बना रही है। सबसे पहले बात करते हैं कोलकाता के सट्टा बाजार की। कोलकाता के सट्टा बाजार में यह अनुमान लगाया जा रहा है कि एनडीए को 261 सीटों पर जीत मिल सकती है, जबकि इंडिया गठबंधन 228 सीटों पर जीत हासिल कर सकती है। मतलब एक देखिए, किसी भी गठबंधन की सरकार बनते हुए कोलकाता के सट्टा बाजार ने नहीं दिखाया है और अगर एनडीए 261 लाता है तो उसके पास अभी भी बहुमत के बहुमत के लिए 11 और भी सांसद चाहिए। तो देखा जाए जो कोलकाता का सट्टा बाजार है उसका अनुमान है किसी भी गठबंधन की सरकार नहीं बन रही है। अब बात करते हैं पालनपुर सट्टा बाजार की। पालनपुर सट्टा बाजार ने तो और भी मामला टाइट कर दिया है और यहां NDA vs INDIA के बीच बेहद कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है। इस सट्टा बाजार की अगर माने तो एनडीए को 245 सीटों पर जीत मिल सकती है, जबकि इंडिया गठबंधन को 225 सीटों पर सफलता मिल सकती है। यानी दोनों ही गठबंधन बहुमत से दूर रहेंगे। ऐसे में जो एक तीसरा मोर्चा की तमाम पार्टियां हैं, जो छोटे-छोटे दल हैं, जो किसी भी गठबंधन का हिस्सा नहीं है, अगर यही एग्जैक्ट आंकड़े होते हैं तो ये बेहद दिलचस्प हो जाएगा और ये छोटी-छोटी पार्टियां फिर किंग मेकर की भूमिका में नजर आ सकती हैं। अब बात की जाए इंदौर की, तो इंदौर के सट्टा बाजार का यह अनुमान है कि एनडीए को पूर्ण बहुमत मिल सकता है। यहां अनुमान है कि एनडीए को दो सौ तिरासी सीटों पर सफलता मिल सकती है, जबकि इंडिया गठबंधन को 180 सीटों पर जीत मिल सकती है। तो ऐसे में देखा जाए तो इंदौर के सट्टा बाजार एनडीए की सरकार बनाती हुई दिख रही है। अब बात करते हैं फलौदी सट्टा बाजार का क्या हाल है। वहां बीजेपी को अनुमान लगाया गया है कि बीजेपी अकेले दम पर 290 से लेकर के 300 सीटों पर जीत हासिल कर सकती है। यानी अगर फलौदी सट्टा बाजार की माने तो बीजेपी अकेले दम पर पूर्ण बहुमत हासिल कर सकती है, जबकि कांग्रेस 40 से 42 सीटों पर ही सिमट सकती है। और अगर ऐसा ये अनुमान होता है तो 2014 के मुकाबले भी कांग्रेस के प्रदर्शन में गिरावट देखने को मिलेगी। अब ये तो सट्टा बाजार की बात है और आज शाम को Exit Poll आएंगे, लेकिन एग्जैक्ट पोल तो 4 जून को ही सामने आएंगे और 4 जून को ही स्पष्ट होगा कि देश में किसकी सरकार बनेगी और किस गठबंधन और किस पार्टी के खाते में कितनी सीटें जाती हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.